प्रथम पूझ पावन हितकारी मंगल मुर्ती तुम उपकारी शिव शंकर के राज दुलारे शुव और लाव को देने वाले संकट सब के हरने वाले भव से पार लगाने वाले शीष नवा आरती को गाएं चालिसा गामों दिखल पाएं मोदक का हम भोग लगाएं पावन इनकी जनम कहानी वेद पुराणों ने जो बखानी आओ भगतों तुमें सुनाएं इन चरडों का ध्यान लगाएं शीगन पत के नाम का भगतों धरलो ध्यान मोक्तिता फल पाओगे पाओगे निर्वान बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम शिवशंकर तप में थे बैठे शिवगन अपना काजित्थ करते मागारा ने मन में सोचा शान करन का शुह है मूका जया विजया को साथ में लीना नंदी को आदेश था दीना शिवजी जब तंद्रा में आएं शान कता उनको बतलाएं सक्यों संगति महल में आएं सक्यां तन उब टन की लगाएं जया के मन में प्रश्न था आया हम तीनों हैं महलक भी तत पहरे पर ना कोई बाहत क्या हो कोई भी तर आ जाए भूर अनर्थ सकी हो जाए वेद पुराणों ने गाई है गणपत कता महान वगतों तुम सुन लीजिये चर्णन का कर ध्यान बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम मा गोरा ने खूब विचारा तन से फिर उब चन को उतारा मानव का आकार था दीना पूतले ने जीवन था पाया हस्ट पूस्ट बालक बन आया माने हाथ में दंड थमाया और यहां आदेश सुनाया जाओ बाहर त्वार पे जाओ त्वार पे जाकर पहरा लगाओ चाहे जो कुछ भी हो जाए पूई भी तर आने न पाये बालक ने फिर शीश न वाया हातों में था दंड उठाया द्वार पे जाकर जाबो बैठा और महा पहरा था देता आगे क्या होने वाला वगतों हम अंजान श्री गणेश किरपा करें ये है किरपा निधान बोलो देव गजानन नाम पूरण हो जाएंगे काम वहाँ शिव जी की तंडरा आई गोरा कहीं न गई दिखाई नंदी ने संदेश सुनाया शिव जी ने सोचा महल में जाओं गोरा से वहीं मिलकर आओं स्राना ग्रह के द्वार पे पहुँचे इन वालक को बैठा देखे पालक से पर चैजो पूछा मा का लाल हुँ बालक बोला हटो मुझे भीतर है जाना जाने की भीतर आग्या नहीं है मैया का आदेश यही है सुन शिव जी है रत में आएं अपने विशे में सब बतलाएं सुन बालक की बात को शिव जी थे हैरान देख रहे बालक को हो वो करके परशान बोलो देख गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम चाहे आप हो मा के स्वामी पर मेरी मा का अनुगामी मा की आज्या मैं मानूगा भीतर नहीं जाने दूगा शिव शंकर फिर क्रोध में आएं आतों में त्रिशूल उठाएं बालक की गरदन पर मारा उसके सर को धर से उखाडा बालक की दी चीक सुनाई मैया महल से बाहर आई बालक को जब मृत था पाया मैरे लाल को जीवित करना सिस्टी नस्ट करूंगी वरना शिव जी ने विशनु बुलवाए शीहरी को थी समझाए शिव शंकर ने कर लिया श्री विशनु आवाँ विशनु भी चल दिय भगतों शिव शंकर की माँ बोलो देव गजानन नाम पूरण हो जाएंगे काम जाओ श्रीहरी जल्दी जाओ किसी प्राणी का शीश ले आओ गज बालक का शीश ले आए शिव जी ने धड़ से जुडबाए प्राण मंत्र जैसे ही फूंका बालक जीवित होकर बैठा जै जै कारे गूंज निलागे खुशियों के में लेते लागे माने हारी लाड लडाया शिव जी ने गोदी बिठ लाया सभी गणों का इश बनाया कौन गणीश का नाम धराया देव देव दर्शन को आए संग में अनुपम भेटे लाए कौन कौन दर्शन को आए तीन लोक ही कर रहे गणपत का गुणगान जिसने पावन धर्श किया हो गया फिर कल्यान बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम ब्रह्मा और ब्रह्मानी आए वेद सुरों का ज्यान भिलाए गणपत के सब नाम थे कीने श्री गणपत नी धारण कीने श्री विश्नू और लक्षमी आए चक्र सुदर्शन गणपती पाए लक्षमी ने धन धान था दीना इंद्र और इंद्रानी आए एरावत गणपत को थमाए और वज्र की शक्ती दीने अगनी वायू हिमा चल आए गणपत चर्ण में शीष नवाए अपनी अपनी शक्ती दीने और उन्हें प्रणाम थेकी है श्री गणपत के जनम से जूम रहा कैलाश चर्णों में हनमन करे धरती और आकाँ बोलो देव गजानन नाम पूरण हो जाएंगे काम नंदी भिंगी ठाल बजाएं शिव गण सारे मूद मनाएं देव देव जैकारे लाएं तर्मत की जैकार बुलाएं शिव ने प्रथम पूज बनवाया प्रेम से शीश पे हात फिराया मा गोरा तो लाड लडाएं लाल के ले रही मैय बलाएं जनम दिवस है तुम्हारा मनाते जूम जूम कर तुम्हें रिजाते देवा की जैकार लगाते तुम्ती का फल है पाजाते आरती और चालीसा गाते मोदत का तुम्हें भोग लगाते चंदन के लकसे तुम्हें मनाते चरण शरण तुम्हें है बाते ए गण पति गण नायका करना सब कल्यान पूजन आपका कर रहे दे देना निर्वान बोलो देव गजानन नाम पूरन हो जाएंगे काम